नमस्कार दोस्तों मैं आपसे कुमार स्वागत करता हूँ आप सभी का क्लास 10 के Physics के सेशन में तो इस सेशन में हम लोग एस्चेंद बुक से Physics का First Chapter Electricity को डिस्कस करेंगे तो इस वीडियो में अंद तक आप बने रहिए ताकि जो भी टॉपिक आज के वीडियो में समझाया जाए वो आपको अच्छे से समझ में आ जाए तो स्टार्ट करते हैं Electricity से तो सबसे पहले Electricity के बारे में हम लोग जानते क्या है तो हम लोग जानते हैं कि जो अभी Modern Time है इसमें Electricity जो है वो बहुत ही Important Source of Energy है यानि कि कोई भी छोटा से छोटा काम अगर हमें करना है जो घरेलू यूज का हो या फिर किसी इंडस्ट्री में या फिर ट्रांस्पोर्ट में उसमें Electricity का यूज होता है जैसे एक जामपल अगर देखें तो हम अपने घरों में Electricity का यूज क्यों करते हैं तो हम करते हैं Lightning के लिए फैन चलाने के लिए उसके बाद Heating Purpose के लिए अब तो Cooling Purpose के लिए भी यूज होने लगा है जैसे कि Air Condition वगएरा है वो Electricity से ही चलता है और अगर इंडस्ट्री में देखा जाए तो बहुत सारे जो Machines हैं उनको चलाने के लिए Electricity का यूज होता है और अगर ट्रांस्पोर्ट सिस्टम में देखा जाए तो ट्रांस्पोर्ट सेक्टर में होता क्या है कि Electricity से Electric Trends चलाए जाते हैं और अभी तो जो EDIK साब अगेरा आगया है उसे भी जो चार्ज करना होता है तो उसे हम किस चीज से चार्ज करते हैं तो Electricity से ही यानि कि हमारे Life में हड़े सेक्टर में Electricity का बहुत ज़्यादा यूज है मतलब Electricity के बीना अब जो हमारा Life है वो संभव है ही नहीं अगर कहा जाए कि Electricity के बीना हमारा जो Life है वो पॉसिबल नहीं है मतलब इतना असानी से जो हमारा Life जो है वो इतना Easily चल रहा है वो बीना Electricity के हुई नहीं सकता है तो इस चैप्टर में हम लोग जो Point को डिसकस करेंगे जो Topics डिसकस करना है वो देख लेते हैं तो सबसे पहले जो हमारा Topic है इस चैप्टर में वो डिसकस करेंगे Electric Potentials के बारे में उसके बाद Electric Current के बारे में Electric Power के बारे में और Hitting Effect of Electric Current यानि Electric Current से कैसे मतलब हम Heat Energy में Electric Energy को कैसे हम Heat Energy में Change करते हैं और उससे Hitting Effect का युज़ तो इन सब को समाजने से पहले मतलब यह जो चैप्टर है हमारा Electricity इसी को समाजने से पहले हमें एक Topic है एक Point है जिसे जानना बहुत ज़रूरी है वो Point है Electric Charge तो सबसे पहले हम डिसकस करते हैं जो की Experiment आपने बहुत बार किया होगा यह इस Experiment से हम लोग सुरुआत करते हैं तो कौन सा Experiment तो आप करेंगे क्या कि अपना एक कॉम लेंगे मतलब प्लास्टिक का जो कॉम होता है कंगी उसे लेना है और छोटी छोटी पेपर के पीसेज लेना है और उसके नजदीक उस कॉम को ले जाना है तो क्या होगा? कुछ नहीं होगा लेकिन जब उसी कॉम को हम अपने ड्राइ हेर पे रब करते हैं और उसके बाद उस कॉम को उस टीनी पीसेज और पेपर जो है मतलब पेपर के जो छोटे-छोटे टुकरे हैं उसके पास अगर ले जाएंगे तब क्या होगा? तो जो भी पीसेज और पेपर से हैं अब आया क्या? कि उस कॉम में हमारे ड्राइ एर में रब करने के बाद उसमें चार्ज आ गया है कौन सा चार्ज? तो इलेक्ट्रिक चार्ज इसी कारण से वो जो पीसेज और पेपर से हैं वो इसकी और मतलब कॉम की टुवार्स अट्रैक्ट हो रहा है यह जो अबजर्बेशन है यह हमें दिखाता है कि इनिस्याली जो कॉम था वो इलेक्ट्रिक अली न्यूट्रल था मतलब उस पे कोई चार्ज नहीं था और जब हम उसे रगरते हैं मतलब अपने हेर से रब करते हैं तब उसमें इलेक्रिक चार्ज आ जाता है, तो और भी हम देखेंगे, अब इलेक्रिक चार्ज जो कॉम में है, वो क्या किया कि एलेक्रिक फोर्स अप्लाई किया, टिनी पीसे जो पेपर्स पे जिसके कारण वो अट्रैक्ट हुआ, अब इसी तरीके से और भी कुछ एक्सपे पर रब करेंगे तो यहां भी उसके पास ability आ जाएगा कि वो small pieces of paper को attract करें यानि ability आया कहां से तो क्यूंकि उसमें electric charge आ गया इस कारण इसी ability के कारण वो उस tiny pieces of papers को अपनी और attract कर रहा है अब हम लोग देखते हैं कि यह जो जो experiment कियें उसके बाद अब charge के types के बारे में मतब charge को कितरे types में बाटा गया है तो ऐसा experiment से प्राप्त हुआ कि जो charge है electric charge वो दो तरीके के हैं एक जो है वो positive charge है दूसरा जो है वो negative charge तो हमने अपने सुविधा के लिए किया क्या कि जो भी charge glass red पे हुआ था तो glass red को हम लोगों ने किस चीज़ से रग रहा था तो silk cloth से मतब रब किया था तो उस पे जो charge आया उसे positive charge हमने मान लिया मतब ग्लास red जिसे हमने silk cloth पे रब किया उस पे positive charge आ गया और जो ebonite red को हमने रब किया था coolant cloth पे उस पे मान लिया गया कि इस पे negative charge है तो अपने convenience के लिए ये हम लोगों ने मान लिया और वही अभी तक मांगते आ रहा है अब important property electric charge का होता क्या है वो हम जानते हैं तो दो इसका important property है वो देख लेते हैं तो first जो property है वो है क्या कि जो भी opposite charge होते हैं या फिर जिसको हम कह सकते हैं unlike charge वो एक दूसरे को attract करते हैं जैसे अगर एक positive charge है दूसरा negative charge है तो वो एक दूसरे को attract करेगा सेम केस है मैगनेट जैसा मैगनेट में होता क्या है कि अगर दोनों पॉल जो मैगनेट का दोनों पॉल है अगर नौथ पॉल को हम नौर्थ पॉल की और लाते हैं तो वो अट्रैक्ट नहीं करेगा यहां पर क्या है और निगेटिव चार्ज जो है वो निगेटिव चार्ज को यानि कि दू अगर हम रड ही ले लिए और दोनों अगर हम ले लिए ग्लास रड ही और दोनों को रब किये थे तो दोनों में कौन सा चार्ज होगा तो दोनों में अगर पॉजिटिव चार्ज है दोनों को अगर नजदीक लाएंगे तो एक दूसरे को वो क्या करेंगे रिपेल करेंगे लेकिन वही अगर हम एक इवनाइट रड ले लेते हैं जो की रब करने से उसमें चार्ज आ गया है ले जाते हैं जिसको किसी इंट क्लॉज से हमने रब किया तो उसमें भी चार्ज आ गया अब दोनों को एक नजदिक ले जाएंगे तो वो एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगे यानि कि दोनों पर पोजिट चार्ज है तब अट्रैक्ट होंगे और अगर सेम चार्ज रहेगा तो एक दूसरे को रिपेल करेंगे अब हम जानते हैं कि ये जो इलेक्टिक चार्ज है उसका इसा यूनिट क्या होता है मतलब हम उसे किस चीज में मेजर करते हैं उसका यूनिट क्या लेते हैं तो उसका यूनिट होता है कूलम यानि इलेक्टिक चार्ज का यूनिट कूलम और इसे हम capital C letter से denote करते हैं अब 1 coulomb जो quantity होता है electric charge का उसे हम क्या कर सकते हैं तो उसे हम कहेंगे क्या कि 1 coulomb is that quantity of electric charge which exerts a force of 9 into 10 to the power 9 newtons on an equal charge placed at a distance of 1 meter from it यानि कि एक कुलम quantity charge का तब generate होगा तब exert होगा जब वो जो charge है मतलब किसी अगर electric किसी object पे वो charge है वो 9 into 10 to the power 9 newton का force exert करता है जब दोनों charge जो हैं वो एक दूसरे के distance मतलब एक दूसरे से 1 meter अपार्ट है यानि कि दोनों जो charge है हमारा मालनी जे कि एक positive negative भी हो सकता है या फिर दोनों का दोनों positive भी हो सकता है दोनों का दोनों negative भी हो सकता है तब वो जब एक दूसरे पे force लगाया 9 into 10 to the power 9 newton का जब अगर दोनों same charge है तो कैसा force लगाएगा repulsion यानि एक दूसरे को इतने force से अगर धका देगा और 1 meter अगर ये पार्ट है ये दूर रखा हुआ है और इतने force से अगर धका देगा तब उसमें 1 कुलम चार्ज electric charge generate होगा तो हम लोग अब जान गए कि जो matter है उसमें कॉनकोंसर charge होता है तो matter में दोनों charge होते है positive charge भी होता है और negative charge भी होता है तो positive charge जो matter में होते है उसे हम proton करते है और जो matter में negative charge होता है उसे electron करते है और एक और चीज होता है जो कि neutral होता है तो proton हो गया, electron हो गया और neutron, यानि neutron पे कोई भी charge नहीं होगा अब proton जो है उसके पास कितना charge होता है तो positive charge होता है उसका quantity होगा magnitude अगर कहा जाए तो 1.6 into 10 to the power minus 19 कुलम जबकि electron जो होगा उस पे negative charge होगा और उस charge का भी value same होगा, यानि 1.6 into 10 to the power sign होगा वो अलग-अलग, यानि कि proton पे जो charge होगा वो positive यानि people positive याद रखेंगे और दूसरा जो electron है वो negative charge, लेकिन जो दोनों का charge है उसका value same रहेगा तो अब हम लोग जान गए कि देख सकते हैं कि एक electron और एक proton पे कितना कम charge है, यानि कि 10 to the power minus 19 कुलम के बराबर, यानि कि जो एक कुलम जो होता है वो बहुत बड़ा charge होता है अगर electron और proton की बात की जाए तो बहुत बड़ा charge है और इसको हम एक example मतलब यहाँ पे जो question दिया हुआ है उससे समझेंगे तो करना क्या है इस question में क्या calculate करना है होंगे कि कितने electron को मिला करके हमारा charge जो है वो 1 कुलम के बराबर हो जाएगा तो हम करते क्या है कि हम चानते हैं कि electron पे जो charge होता है वो 1.6 into 10 power minus 19 कुलम होता है और यदि ये charge है और हमें जो number of electrons है वो कितना है 1 तो हम 1 कुलम में निकाल रहे हैं तो number of electron find करना है तो 1 by 1 पे जितना charge हुआ यानि 1 electron पे जब इसको हम करेंगे तो ये 10 to power 19 है जब उपर जाएगा तो ये positive हो गया minus 19 divided by 1.6 और जब हम total calculation करते हैं तो number of electron जो आता है 1 कुलम charge में वो 6.25 into 10 to the power 18 समझे कितना ज़्यादा electron मिलकर के और 1 कुलम charge बनाता है तो ये example से हमें समझ में आया कि जो एसा unit है electric charge का जिसे हम कुलम कहते हैं वो किसके बराबर है यानि 1 कुलम जो है वो किसके बराबर है तो 6.25 into 10 to the power 18 electron के charge के बराबर यानि इतना सारा electron के charge के बराबर 1 कुलम है यानि 1 कुलम जो है वो बहुत बड़ा electric charge है अब हम जानते हैं कुछ basic concept जो कि आप लोग जानते होंगे conductor और insulator के बारे में तो वैसा substance जो electric charge को अपने से flow करा है उसे हम conductor काते हैं और जो ना flow करा है उसे हम insulator काते है simple हम लोग जानते है और वही यहां भी है कि जिसे electricity होकर के पास करे चाहे वो metals हो या फिर जो भी चीज हो तो उसे हम conductor काते हैं simple तो metals हो गए जैसे कि silver, copper, aluminium ये सब conductor हो गए और कुछ metal, ly भी होते हैं नाइक्रोम हो गया, मैगनीन हो गया, constant, tan हो गया इनका यूज हम लोग करते हैं heating element of electric appliances तो वैसे electric appliances जिनके, जिनसे हम heat का यूज करते हैं जैसे हमारा iron हो गया या फिर electric heater हो गया और भी electric induction हो गया इन सब में, इन सब जो metal alloy हैं इनका यूज होता है ये coil का यूज करते हैं तो ये सब भी conductor हैं लेकिन, मतलब जो alloy है ये भी conductor हैं, लेकिन इनमें खास बात क्या है, कि इनका electrical conductivity जो है, वो बहुत कम है, pure metal से तो इस कारण, इनहें हम यूज करते हैं as a heating element मतलब इसमें से तो electric charge flow हो रहा है मतलब current flow हो रहा है लेकिन उतना वो conduct उसे नहीं कर रहा है, तो वो जो current है वो किस में transfer हो जाएगा, तो यहाँ heat में transfer हो जा रहा है, अब एक non-metal है, जो कि हमारा carbon है तो carbon का graphite form ये भी conductor है, अब conductor कोई चीज क्यों होता है, क्यों वो insulator होता है, इसे हम थोड़े देर में जानते हैं, तो एक चीज और जो हमारा human body है, वो भी एक बहुत अच्छा conductor है, यानि कि अगर हम पकड़ते हैं electricity का जो end है, अगर उसे हम छुएंगे तो हमें बहुत जोड़ से जटका लगया, क्योंकि conductor है, हमारे body से वो electricity पास करता है अब देख लेते हैं कि insulator मतलब हम लोग किस तरीके से बनाते हैं, तो यहाँ पे conductor जो है जैसे कि यह wire है हमारा, इसमें जो बीच से जो copper wire रहता है वो conductors होता है, उसके बाहर जो plastic cover होता है, वो insulator होता है अब उसकी तरीके से यह 3-pin plug है जिसको हम यह plug काते है 3-pin plug, इसमें जो metal का जो pin है, वो होता है conductor और जो भी plastic का इसका cover है, जिसे हम पगड के मतलब उसको socket में लगाते हैं, वो हो जाता है insulator, ताकि, अब insulator क्यों इसमें दिया हो रहता है, ताकि हमें socket न लगे, क्योंकि insulator से तो electricity pass होगा ही नहीं, तो हमें socket नहीं लगेगा, अब यहां insulator का definition दे दिया, यानि कि वैसा substance जिसे की electricity pass न कर सके उसे हम insulator करते हैं, इसके example में आएंगे, हमारे glass, evo nitride rubber, उसके बाद बहुत सारे plastic paper, dry लकडी में भी कौन सा सुखा, उसके बाद cotton हो गया, mica हो गया, bakelite माइका का यूज हम लोग iron के coil के साथ करते हैं, ताकि वो उसके body में current ना आए, उसके बाद bakelite हो गया, porcelain, सीनी, मित्ती उसके बाद dry air, weight air रहेगा बरसाथ के दिनों वाले, तो उसमें थोड़ा न थोड़ा conductor के तरह वो behave करेगा, तो इसकारण से dry air, ये सब के सब insulator हैं, क्योंकि ये electric charge को अपने से होकर के flow करने ही नहीं देते हैं, तो यदि हम अब इसके बारे में अगर देखेंगे, कि glass red और ebonite red के बारे में हो लोग ने insulator है, इसलिए तो इन में charge जो होता है, वो bound रहता है, बंधा रहता है, क्योंकि अगर ये insulator नहीं रहेंगे, तो हमारा body जो है, वो conductor है, अगर हम उसको charge करेंगे, और अपने हाथ से ही तो उसे पकरे रहेंगे, तो होगा क्या, उसका जितना देर रहेंगे, उसमें charge रहता क्यों है, तो उसमें charge रहने का कारण एक ही है कि वो insulator है, या जो charge रहेगा, वो उसके ऊपर रहेगा, उसके अंदर से वो charge एक जगा से दुसरे जगा flow नहीं करेगा, यानि कि जिस area को हम रब करते है, जिस portion को रब करेंगे उसी portion पे charge रहेगा, यह नहीं कि उसके एक हिंट से दुसरे हिंट पे charge चला गया, क्यों? क्योंकि ये insulator है, अब insulator कैसे होता है, कोई चीज, कोई चीज conductor कैसे होता है, आगे हम लोग देखते हैं, तो हम लोगों ने अभी electrons होते हैं, जो कि loosely होते हैं, मतलब loose, loose मतलब वो कहीं इधर उधर जा सकता है, उसके अंदर मतलब metal के अंदर ही वो move कर सकता है, तो इसी loosely electron के कारण, जो की डिला मतलब एक तरीके से का सकता है, loose रहता है, जो की कहां, तो nuclei मतलब atom के उसी के कारण ये कंड़क्टर है तो Państwo कैसे हैं मतब लूज तो लूज से क्या अंतर हुआ तो यह जो मत अदिश्यलेट्टरॉन होते हैं उन्हें हमory जो भी कंड़क्टर है उसमें एक अगर कंड़क्टर कोई है हमारा जैसे कि कोई रड है या फिर कोई वायर है उसमें बहुत सारे अटम से वह मिलकर बना होगा तो उसका जो इलेक्ट्रॉन है वह एक अटम से दूसरे अटम मूव कर सकता है जब वह लूजली हेल्ड हो और या इनहीं इलेक्ट्रॉन के मुवमेंट्स के कारण वो जो सबस्टांस है वो इलेक्ट्रिसिटी को कंड़क्ट कर सकता है इसलिए उसे हम कंड़क्टर कहते हैं अब जो इलेक्ट्रॉन इंसुलेटर में रहता है इंसुलेटर में भी इलेक्ट्रॉन रहता है लेकिन वो इल इलेक्ट्रोन उसमें है नहीं इंसुलेटर में इस कारण वो एक एटम से दुसरे एटम मूब कर ही नहीं सकता है तो जब वो इलेक्ट्रोन मूब करेगा ही नहीं तो हमारा इंसुलेटर है वो इलेक्ट्रिक चार्ड या इलेक्ट्रिसिटी अपने से कैसे फ्लो करवाएगा त तो electricity को हम लोगों ने classify किया है दो parts में, फस जो part है वो static electricity, second जो है वो current electricity, तो अभी तक जो भी हम इस chapter में electricity देखती आ रहे थे, वो सब का सब static electricity था, यानि कि जो इवो नाइट रड पे जो electricity generate हुआ, उसके बाद जो glass रड पे electricity generate हुआ, aesthetic, मतलब जहां वो generate हुआ, वो ही पे वो रुगा हुआ रहा है, static रहा, वो move नहीं किया, लेकिन इस chapter में हमें सबसे ज़्यादा जानना है current electricity के बारे में, मतलब वैसा electricity जो की flow करें, एक जग होते हैं, वो wrist में होते हैं, वो move नहीं करते हैं, तो जैसे कि glass red में हम लोग ने देखा था, इवो night red में देखा था, ये सब के सब static electricity थे, और एक जो static electricity हम लोग हमेशा देखते हैं, अभी जो बरसात का मौसम है, उसमें जो lightning होता है, यानि कि जो बिजली चमकती आकास में, rainy season में, इसमें भी static electricity ही रहता है, अब हम लोग जानेंगे current electricity, लेकिन ये static electricity जो है, उसका बहुत ज़्यादा पावर रहता है, इस कारण ये होता क्या है, कीप, और ये आता क्यूं है, क्यूंकि हम लोगों ने जाना कि dry जो air है, वो क्या है, तो dry air insulator है, लेकिन जो wet air है, वो insulator नहीं है, और rainy season में होता क्या है, कि हमारा जो air है, वो गिला हो जाता है, वारिस के कारण, इस कारण वो electricity नीचे आ जाता है, तो इसी कारण थंडर स्ट्रॉम भी होता है, बिजली इसी कारण से गिरता भी है, मतलब बोला जाता है, कि हाँ आज बिजली गिर गया, तो इसी का electricity वहाँ से जो generate किया, वो नीचे तक flow हो जाता है, अब current electricity जिसे हम लोगों को इस chapter में परना है, उसमें क्या होता है, कि जो electricity charge होते हैं, वो motion में होते हैं, यानि कि यहाँ electric current produce होगा, तो यहाँ electric charge हम लोग देखते कहा है, तो जो भी हमारे घरों में, जो current electricity होता है, जो electricity होता current electricity में हमें क्या जानना है, electric potential को, तो electric potential को हम जानेंगे, तो electric potential होता क्या है, इसका definition समझते हैं, उसके बाद इसे हम कैसे define करेंगे, यह होता क्या है, सब जानेंगे, तो जब कोई small positive test charge को universe किया गया किसी electric field में, क्या नहीं कि, अगर कहीं पे electric field अमतल knife कोई हमारा charge है, तो उस चार्ज के effect के कारण उसका मतलब जहां तक जितने दूर तक प्रभाव रहेगा मतलब जितने area तक वो किसी भी charge को मतलब same charge को repel कर सकता है अगर उस area में आए या फिर opposite charge को जिस area में आने के बाद वो attract करता है जैसे हमारा magnet रहता है ना तो magnet का एक area रहता है जिसे magnetic field करते हैं मतब उस area में हम किसी iron nail को लाए या फिर दूसरे magnet को लाए तो वो क्या करता है attract कर लेता है या फिर अगर उसके same pole को हम लाते हैं तो वो repeal करता है same चीज यहां भी होता है क्या कि एक electric field generate हो जाता है तो जब कोई small positive charge को हम किसी electric field में रखेंगे और यह electric field generate किसके कारण होगा तो किसी दूसरे charge के कारण तब वो एक force experience करेगा जैसे magnet में force experience करता है magnetic force उसी तरीके से यहां भी वो एक force experience करेगा मतलब उससे ऐसा लगेगा कि उसके उपर एक force लग रहा है जब किसी small positive test charge को हम लाते हैं अब test चार्ट क्योंकि उससे पर test हमें करना है कहां हम लाते हैं किसी दूसरे charge के कारण जो electric field है उसमें तो जो work done होगा इस positive test charge को move कराने में मतलब against this force of repulsion तो यहां repulsion क्यों हो रहा है क्योंकि वो जो हमारा small charge है वो ही positive है और जिस charge के electric field में हम ला रहा है वो ही positive charge है तो दोनो positive है तो यहां force of repulsion होगा और इस force of repulsion को करने के लिए कुछ work करना पड़ेगा तो अब होता क्या है electric potential तो electric potential या फिर उसे हम simple potential करते हैं वो electric field में मतलब किसी भी दूसरे charge के कारण जो electric field generate हुआ है उस field में किसी भी point पे हम define करेंगे इस electric potential को क्या कि जो work done किया गया उस unit positive charge को move कराने में मतलब infinity से उस point पे move कराने में जो work done किया गया उसी को हम electric potential या फिर simply potential करते हैं और potential को हम denote करते हैं symbol B से और इसका unit volt होता है तो simply हम लोग अपने life में इस potential को जानते हैं और इसे हम किस नाम से जानते हैं तो इसे हम voltage के नाम से जानते हैं जो voltage है वही potential है तो यहां हम लोग electric potential को जान रहा हैं यानि कि electric potential क्या हुआ कि जो work done किया गया उस unit positive charge को infinity से उस point पे move करने में उसी को हम electric potential कहेंगे अब potential जो होता है वो अगर 1 volt है इसका मतलब है क्या कि एक जूल work done किया गया एक unit positive charge को move कराने में infinity से उस point पे तो चुकि unit positive unit जो है वो charge का वो column है तो हम कह सकते है क्या कि potential अगर एक volt का मतलब एक volt potential का मतलब क्या है किसी भी point पे कि एक जूल work किया गया एक कुलम और positive charge को infinity से उस point पे move कराने में जो work किया गया तो कितने charge को एक कुलम को infinity से उस point पे move कराने में one joule का work किया लिया वही हमारा one volt potential के बराबर होगा और more जो common terms है जो हम electricity use करते हैं इसमें potential difference को discuss करेंगे अब तो potential difference ही हम discuss करते हैं तो potential difference आता है यही potential difference potential नहीं potential difference जो होता है वो voltage होता है तो potential difference को देखते हैं यह है क्या कि difference electric potential का किसी भी दो point पे कोई अगर दो point है मतब जो charge point है उन दोनों point में जो electric potential का जो difference होगा उसी को हम potential difference करते हैं अब potential difference अगर दो point का किसी भी electric circuit में अगर define किया जाए तो ये होता क्या है कि amount of work done in moving a unit charge from one point to another point यानि कि किसी भी unit charge को एक point से दूसरे point तक ले जाने में जितना work done किया गया उसी को हम potential difference कहते हैं उन दोनो point के बीच में यानि कि अब एक चीज और हम आगे जानेंगे कि जो भी charge होता है वो move तब ही कर पाता है जब दोनों point में कुछ न कुछ potential का difference होगा तो तो आगे हम देखेंगे कि कैसे उसको basic जो कुछ common examples है उससे समझेंगे तो अब हम जानते है जो हमारा electric potential है उसके formula को तो जो हमारा potential difference है उसके formula को जानेंगे तो potential difference is equals to होता क्या है work done divided by quantity of charge moved यानि कि हमें एक कुलम quantity of charge को move करने में अगर एक जूल work done हम करते हैं तो potential difference हमारा one volt के equal होता है तो यही हमारा हो गया क्या formula potential difference is equals to work done divided by quantity of charge moved तो इसे हम simply जो potential difference है इसे भी से denote करते हैं work done को W से और जो quantity of charge moved है उसे हम Q से अब potential difference का SI unit क्या हो जाएगा तो जो potential का हमारा SI unit था वही हमारा potential difference का SI unit हो जाएगा और यह हो जाएगा हमारा volt और इसे हम later V से show करते हैं और potential difference को कभी-कभी हम PD भी लिख देते हैं मतलब PD इस तरीके से P dot D यानि potential difference भी कहीं-कहीं लिखा हुआ रहेगा अब अगर potential difference दो point का अगर हम कहें कि one volt है यानि कि one joule work किया गया उस one column of electric charge को move करने में एक point से दुसरे point यह पहले हैं डिसकस हम कर चुके हैं तो यह हो गया अब potential difference को measure करने के लिए हमारे पास एक instrument होता है जिसका नाम है voltmeter तो voltmeter से हम potential difference को measure करते हैं और जब भी electric circuit हो हमारा तो उसमें हम voltmeter को parallel attach करते हैं मतलब देखिए यहाँ पे parallel है यह है और यह circuit है तो मतलब parallel हम attach करेंगे ना कि series में मतलब parallel connection होगा तो parallel connection क्यों क्योंकि हमें दो point का क्या निकालना है potential difference जैसे कि यहाँ अगर हम कोई conductor को यहाँ पे लगा दिये तो इस point पे और इस point पे क्या potential difference हो रहा है जब तक हम इसे parallel connect नहीं करेंगे तब तक हम इसे calculate नहीं कर सकते हैं तो इस कारण से voltmeter को हम करते क्या है कि किसी भी electric circuit में हम parallel connect करते हैं अब voltmeter जो होता है वो high resistance का होता है अब इसका जो resistance है high है अगर हम series में connect करेंगे तो हमारा जो electric current है उसे flow होने ही नहीं रहेगा electric charge को इस कारण से इसे हम क्या करते हैं high resistance होने के कारण parallel में connect करते हैं और इसे हम लोग इस term को volt या फिर voltage के नाम से भी जानते हैं और voltage जो है वो ही potential difference का एक दूसरा नाम है तो अब हमें potential difference अगर निकालना होगा तो हमारे पास formula है potential difference is equals to work done by charge book यानि कि यहाँ पे हमारा तीन quantity है अगर इसमें से कोई भी एक quantity निकालना हो और अगर दो quantity हमें दिया हुआ हो तो हम easily calculate कर सकते हैं in numerical को इस formula के help से तो अब आगे हम देखते हैं और भी जो questions है वो उसमें definition है किसी-किसी question में और किसी question में numerical है तो अभी तक जो हमने दो formula पढ़ा था work done का और potential difference का इन ही दो formula से हमें क्या करना है यहां calculate कर लेना है अब हम जानते हैं electric current को electric current होता क्या है electric current को अब हम define करेंगे होगा क्या कि जब दो charge body जब अलग-अलग potential difference से connected होगे मतब अलग-अलग potential से connected होगे दो charge body किसी metal wire के through तब electric charge जो flow करेगा उस body मतब electric charge जो flow कैसे करेगा तो electric charge जो flow करेगा वो उस body से flow करेगा मतब जिसका higher potential हो वहाँ से lower potential की और electric charge जो है वो flow करेगा तब तक flow करते रहेगा जब तक की same potential दोनों में न आ जाए जैसे कि अगर water flow हम अगर करें दो tank को अगर हम add कर देते हैं एक single pipe से और एक में पानी जादा है दुसरे में अगर पानी कम है तो वो तब तक कम जिधर जो पानी है उधर वो flow होते रहेगा जब तक की दोनों tank में बराबर पानी न आ जाए उसी तरीके से यहां भी electric potential में भी दो charge body में अगर different electric potential है तो तब तक electric charge flow होते रहेगा जब तक की higher और lower potential का जो दोनों का है potential वो same न हो जाए जैसे कि अगर हम करते क्या है कि अगर कोई चीज जैसे गर्म है तो गर्म को अगर हम ठंडे में रख जैसे bucket में ही हम डाल दिये तो होगा क्या कि जब तक अगर कुछ देर हम छोड़ दिये तो जब तक दोनों का temperature same नहीं होगा तब तक वो transfer होते रहेगा तो होगा क्या कि क्या जो गर्म वाला जो चार्ज में स थ anf के साथ भी थोता मतलब Vall पोटेंशल से लौर पोटेंशयल की और आप जो प्नेशफ ओ सार जॉग बाइर का उसमें इलेक्रिक करेंट होते हैं और और बाप बाइड Сब जो है वो क्यूं होता है मतलब उसमें फ्लो होता क्यूं है तो potential difference के कारण ही electric charge या फिर हम simply कह सकते है current जो है electric current वो flow करता है तो अब हम लोग जाने गए कि electric charge जो है वो flow होगा metal wire में जब क्या होगा कि किसके कारण तो electron के कारण यानि negative charge electron के कारण electric current flow करता है तो अब हम इस चीज़ को दिमाग में रखते हुए आगे हम अगर define करें electric current को तो क्या इसका definition होगा तो main जो definition है electric current का वो यही होगा कि the electric current is of flow of electric charge और हम उस electric charge को क्या सकते हैं electron इना conductor such as a metal wire मतलब किसी conductor जैसे के metal wire में electric current का flow किस कारण होता है तो electric current का flow होता है जब उसमें electric charge या फिर electron का flow होगा तब ही अब जो magnitude होगा electric current का किसी भी conductor में वो होगा क्या magnitude तो जितना amount electric charge का किसी given point से एक second में पास हुआ उसी को हम कहते हैं उस electric current का magnitude और जो हमारा electric charge है उसे हम coulomb से मतलब q से सो करेंगे और जो time है उसे t second से तब हमारा जो magnitude हो जाएगा मतलब current का current को किससे हम सो करते हैं i से तो i is equal to q by t और येसा unit जो होता है current का वो ampere होता है electric charge का हमारा coulomb होता है current का ampere होता है potential difference का bolt होता है और इस electric current का जो SI unit है उसे हम capital A later से denote करते हैं तो यहाँ ampere हो गया अब हम आगे क्या करेंगे कि देखेंगे कि जब एक coulomb charge flow कर रहा है किसी cross section मतलब किसी conductor के cross section से एक second में तब हम कह सकते हैं कि electric current जो हमारा है वो 1 ampere का flow कर रहा है तो 1 ampere का electric current को हम क्या कर सकते हैं कि 1 coulomb of charge divided by time जो है वो 1 second तब हमारा जो 1 ampere आएगा तो यहाँ पे देख सकते हैं यह 1 ampere आ गया और अगर इसका smaller unit लेते हैं ampere का तो यह क्या हो जाता है milli ampere और इसे हम small m और capital A से so करते हैं और अगर उससे भी अगर छोटा unit लेना है मतलब milli ampere से भी तो उसे हम micro ampere से measure करते हैं जिसको इस तरीके से micro यह हो गया और यह हो गया हमारा ampere अब current को measure करने के लिए जैसे voltage को measure करने के लिए हमारे पास voltmeter था उसी तरीके से current को measure करने के लिए हमारे पास एक instrument है जिसका नाम है emitter तो emitter को जैसे हम करते क्या थे कि voltmeter को हमेशा parallel में connection करते हमारे electric circuit में लेकिन हमारे एक एक है Right into war का होगी तो emitter को हम series करेंगे तो जो भी चीज हम ON Eli करते हैं उसका जो resistance होता है वह बहुत कम होता है और जिसे हम parallel में connect करते हैं इसका resistance जाहां 구독व जो एक rule कोई तो एसा होता है जिसको हम parallel series में ढमें connect कर सकते हैं तो उसके लिए कोई नहीं रूल है लेकिन अगर हमें हमें मदब एक रूल एक रूल ऐ ह Sand practice से हम सीरिज में ही करेंगे तब यह वह हुआ फ़ंसं करेंगा इसे हम प्रॉस्ट करणे करेंगे तब फ़ंसंभ्सर्ट करणे गा तो जो भी फ़ंस्द निचेज पी क्या सब्सक्राइब अमुम् सेखनगे निचार्जज क्यों?. नीने, इसको हम सेकेंड में चेंज कर दिए, अब हमैं हमें चार्ज Q निकालना है तो मह Activ 이건 कियो bilateral को Q by T, यहां मैं Q करना है, आउज टी दिया हुए, setting दोनों को multiply करेंगे क्यों हमारा find out हो जागा क्यों आ गया यहां पर 300 कुलम तो इस तरीके से जो numerical है वो आपका solve हो जाएगा easily अब हम देखते कि किस तरीके से continuous flow होता है electric current का तो electric current का continuous flow होने के कारण होने का मतलब क्या कारण है तो यह है potential difference दो point का यानि कि continuous flow तब तक होते रहेगा जब तक दोनों point का potential difference कुछ रहेगा तो simplest way है कि potential difference दो end का किसी भी conductor का हम क्या करें difference रखें तब मतलब अलग-अलग रखें तभी continuous flow हो सकता है current का जब वो किसी conductor से connect है उसका दोनों terminal जैसे की CL या फिर battery का दोनों terminal अगर connect है तो और किसी conductor से तो conductor यहाँ पर हम क्या इस bulb को conductor ले लेंगे यह जैसे हमारा wire conductor है लेकिन यहाँ पर bulb को अगर direct हम ऐसे connect कर दियें एक single wire से और बीच में अगर कोई resistance या फिर जिसे हम conductor करते हैं वो न रहे तो क्या हो जाएगा short लग जाएगा तो इस कारण हम क्या करते हैं बीच में conductor लगा देते हैं अब battery या फिर सेल में यह जो potential difference है वो किस कारण होता है और यह continuous क्यूं बना हुआ रहता है तो उसके अंदर chemical reaction होता है सेल के अंदर या फिर बैटरी जो है उसके अंदर और वो जो है वो potential difference को maintain करके रखता है दोनों terminal में इसी कारण वो electric charge का flow होता है अब एक simple जो छोटा वाला हमारा जो battery है जिसे pencil battery हो गया या फिर torch में जो हमारा battery लगता है उसका जो potential difference होता है वो 1.5 volt का potential difference को maintain करके रखता है और इसके दो terminal होते हैं एक हमारा positive terminal दुसरा negative terminal तो dry cell को जब हम torch के bulb से connect करेंगे with the help of copper wire तो potential difference के कारण electric current flow होगा उस copper wire में और हमारा जो bulb है जो कि उसे हम connect किया हुए है वो glow करेगा जलेगा और इस current को maintain करने के लिए external circuit में cell जो है वो करता क्या है किस सीज को वो खर्च करता है तो उसके अंदर जो chemical है उस chemical energy को वो खर्च करता है और potential difference वो बनाए रखता है तो अब हम देखेंगे कि जो torch bulb है वो actually एक type का conductor है मतब उसे हम conductor बोलते हैं या फिर उसे हम registered भी बोलते हैं रजिस्टर इस माइने में कि वो कर क्या रहा है कि जो हमारा electric current है उसे थोड़ा रोक रहा है तो अब हम उपर हम लोग ने जान लिया किस सीज के बारे में तो potential difference के ब लोग जान गए हैं कि इसी के कारण current flow होता है किसी भी circuit में अब direction of electric current यानि electric current का direction क्या होगा तो जब electricity का अविस्कार हुआ था बहुत समय पहले तो ऐसा माना जाता था कि दो type के charge होते हैं एक positive charge दूसरे negative charge लेकिन उस समय electron का discovery नहीं हुआ था तो लोग electron के बारे में नहीं ज जानते हैं positive से negative की और यहीं चीज को अभी भी हम लोग follow कर रहे हैं लेकिन एक चीज हम लोग उने जाना है किसके बारे में तो electron के बारे में अब discovery हो गया है तो हम लोग electron के flow को जानते हैं और हम यह जानते हैं कि इसी electron के flow के कारण ही हमारा किसी भी conductor से जो current electricity है मतब जो current है वो pass करता है या फिर electric charge pass करता है तो जो convention direction है electric current का वो लिया गया है positive terminal मतब किसी भी cell या battery की अगर बात करें तो उसके positive terminal से negative terminal के through और वो भी बाहर के circuit से मतब अंदर से नहीं अंदर separation रहता है मतब जो अगर हम cell में देख रहे हैं कि जो दो terminal है positive और negative terminal नहीं रहेगा किसी चीज से तो वो क्या होगा मतब खुद में फ्लो हो करके वो charge उसमें जो भी है वो खतम हो जाएगा मतब जो अंदर ही reaction हो करके वो पुरा का पुरा खतम तो इस कारण से उसका जो flow होता है वो बाहर वाले circuit से यानि कि बाहर जो हम copper wire से connect करते थे उससे तो connecting wires जो होगा वो उसका point कैसे रहेगा तो जब भी हम arrow बनाएंगे तो arrow रहेगा positive terminal से negative terminal की और जैसे यहाँ पर figure में हम लोग देख सकते हैं यह positive terminal है तो यहाँ से arrow इधर की और जा रहा है negative terminal की और तो इस तरीके से electric current का flow होता है अब जो convention direction है current का अगर हम लोग देखें कि actual जो flow होता है वो किसीज का होता है तो electron का actual flow होता है हम लोग जानते हैं कि electron का actual flow होता है चूकि क्या होता है जिसमें current होता है और यह किस ताइब की दर से होगा तो electron में हमारा negative charge तो negative charge होगा कहा negative terminal में और यह negative terminal से positive terminal तक आता है यानि कि जो हम conventional current यानि कि current का जो हम लोग ने direction माल द होता है यानि कि करेंट का फ्लो किसके कारण होता है तो इलेक्ट्रॉन के कारण तो इलेक्ट्रॉन का फ्लो निगेटिव से पॉस्टिव अब किस तरीके से हम लोग जानेगे कि किस तरीके से जो करेंट फ्लो करता है किसी भी वायर में तो यहां पर हम देख सकते हैं कि यह हमा रहा है तो इस तरीके से कहां होता है conductor में और जैसे ही हम इसे करेंगे क्या कि किसी electric circuit में अगर हम इसे connect कर दिये तो जो भी electron है वो एक arranged manner में हो जाएगा मतलब था क्या अगर समझे कि पहले कोई teacher नहीं थे तो बच्चे ग्राउंड में इदर उदर भूम रहे थे खेल रहे थे पीटी का आगर समय था और जैसे ही metal wire जो था वो connected नहीं था तो electron जो थे वो इदर उदर मूब कर रहे थे और जैसे ही हम उसे connect किये source से मतलब source of electricity जैसे कि sales या फिर किसी battery से तो यहाँ sale है अब sale और battery में difference क्या है कि sale जो होता है वो single होता है और battery जो होता है वो एक से अधिक sale का अगर रहेगा तो उसे हम battery कहते हैं तो चुकि जो electron है वो negatively charge है और वो start कर देता है move करना negative end से positive end wire का तो इस कारण से जो flow होगा electron का वो किदर से होगा तो यह negative terminal से positive terminal के ओर यानि कि इधर जो है वो electron का flow होगा और अगर charge का flow लिया जाए तो वो किदर से होता है positive से negative हम लोगों हमें माल लिया था, आपने सुविधा के लिए, अब हम लोग देखते हैं, electric circuit का तो सबसे पहला condition क्या है कि जब अगर continuous conducting path हमें अगर बनाना है मतलब ताकि continuous जो है हमारा जो charge है electric charge वो flow होते रहे wire से और दूसरे resistance से जैसे कि electric bulb हो गए switch हो गए और जो दोनो terminal है cell का या फिर battery अगर हम लिए है तो battery का तो इसे हम circuit काते है मतलब continuous conducting path जिसमें होना क्या चाहिए minimum एक sale, एक electric bulb, एक switch और एक conducting wire तभी कम से कम minimum requirement है किसी में electric circuit का इतना चीज तो यहाँ electric circuit हम उसे कहेंगे जब यह सारे चीज रहेंगे तो अब इस figure में हम लोग देख सकते है कि एक तरी यहाँ जो positive terminal है उसके बाद switch है तो switch एक जगा दिख रहा है closed और एक जगा open तो closed मतलब बंद नहीं यहाँ closed जहां भी होगा यानि कि जैसे ही हम close किये किसी को मतलब तो हमारा जो circuit है वो complete हो गया और electric का जो flow है वो होना शुरू हो गया और जैसे हम उसे open किया यानि कि वो खुल गया तो खुलने के बाद जो circuit है वो हमारा complete नहीं होगा होगा जिस कारण electricity का flow नहीं होगा अब कुछ symbols के बारे में जानते हैं जो electric components के जो symbol है जिनका की हम लोग use करेंगे यानि हर जगा इस तरीके से diagram नहीं बनाते रहेंगे हम कुछ symbol का यूज करेंगे जैसे सेल है तो सेल को इस तरीके से साइड पॉस्टिव दूसरे साइड निगेटिव अगर जो बैटरी है तो बैटरी जैसे कि यहाँ दो सेल का बैटरी है बैटरी अधिक भी हो सकता है तो यह हो गया अब जो हमारा मोबाइल फोन है उसे हम सेल फोन इसलिए काते है क्योंकि उसमें सिंगल सेल होता है एक पॉस्टिव टर्मिनल एक निगेटिव टर्मिनल तो इसलिए वह हमारा सेल है सेल फोन अगर कनेक्टिंग वायर तो यह से को बनाते हैं अगर वही variable resistance इसको कि हम लोग real estate के नाम से जानते हैं उसका symbol ऐसे होता है emitter इस तरीके से बीच में A लिख देंगे plus minus voltmeter इस तरीके से plus minus रहेगा बीच में volt रहेगा galvanometer में कोई भी terminal मतलब positive negative terminal नहीं रहेगा लेकिन एक circle में बीच में G रहेगा अब open switch हम लोग देख लेते हैं तो इस तरीके से open है यानि circuit complete नहीं है close switch इस तरीके से दो symbol से हम लोग बता सकते हैं अब bulb को दिखाना है तो ऐसे जोनों symbol से हम लोग electric bulb या electric lamp लिखावा है उसे हम सो कर सकते हैं तो यह हम लोगों ने जान लिया अब battery जो है वो combination है दो या दो से अधीक सेल का variable resistance जो है उसे हम लोग real estate के नाम से जानते हैं और real estate जो है अगर इधर से यह हमारा जा रहा है इधर अगर flow है electric current का तो अगर हम इधर move कियें इसको तो resistance जो है वो कम हो जाएगा और जैसे जैसे हम पीछे इसको ले जाएंगे तो resistance जो है वो बढ़ता जाएगा यानि कि इतने दूर वाले path से हमें पास करना है तो यह होगा हमारा variable resistance इस तरीके से real estate को हम लोग variable resistance करते हैं अब circuit diagram electric circuit का जिसे हम represent करते हैं तो यहाँ देख सकते हैं इस तरीके से हम circuit diagram से यानि कि सब का हम figure नहीं बनाते रहेंगे circuit diagram से represent करेंगे तो इस तरीके से हम लोग देख सकते हैं यहाँ किस तरीके से यह जो close circuit है यानि कि यह जो बंद है तो यह bulb जो हमारा glow कर रहा है और हो गया अब किनेंटर के निजसे करेंगैडर करकें सकते हैं तो इसे हम पॉसिटिव साइड में हैं और अगले विडियो में यह lung होता है अगले वीडियो में हम लोग इस चैप्टर से रिलेटेड जो नेक्स टॉपिक है जैसे ओम्स लॉह है कुछ और लॉह है उसे हम लोग जानेंगे तो आज के लिए बस इतना ही धन्यवाद